तो दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल पर। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो लेके आया हूँ आपके लिए एक PHARMA STOCK जो मुझे इस महीने के लिए और नेक्स्ट एक दो महीने के लिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। एज़ पर चार्ट बहुत अच्छे प्राइस में आपको भी मिल रहा है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ आप अपनी रिसर्च इसमें ऐड कर लेना ताकि आप भी थोड़ा कॉन्फिडेंस हो जाए यस कि we can buy that stock. Okay, और आपके हिसाब से आपके क्या टारगेट निकल के आ रहा है डेफिनेटली नीचे कमेंट कर सकती हो। मेरे टारगेट थोड़े इसमें बड़े हैं। ये स्टॉक मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इसके दो रीजन है। एक रीजन तो बहुत शॉकिंग है, अगर आप वो सुनोगे तो आप बोल सकते हो कि हाँ सर ये ये रीजन बहुत बढ़िया है। तो चलिए दोस्तों देख सकते हैं ये आपका BAL PHARMA का स्टॉक चार्ट खुला हुआ है। तो मैं इसमें आपको इसके प्रॉफिट एंड लॉस भी दिखा दूंगा, साथ में इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखा दूंगा। तो आप डिसाइड कर लेना कि आपको बाय करना है नहीं करना है। मैंने आज ही आज के प्राइस में ही एंट्री कर ली है क्योंकि मुझे एक नीचे से एक अच्छा सा पैटर्न मिला है, तो देखते हैं वो पैटर्न सक्सेसफुल होता है या नहीं होता है। तो मैंने इसमें एंट्री कर ली है। तो आप इसमें मैंने कुछ लाइन ड्रॉ कर रखी है, आपको दिख रही होगी चार्ट में। तो इसका मतलब क्या है पहले आप इसको समझिए, मतलब चार्ट को रीड करना सीखिए, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने ड्रॉ करके ट्रेंड लाइन, तो ये एक लंबे टाइम फ्रेम में मैंने कर रखी है। ये सपोर्ट लेते हुए स्टॉक लग, लगातार जा रहा है, राइट। देख सकते हो एक सपोर्ट ये लिया, ऊपर गया, नीचे आया, सपोर्ट लिया, नीचे गया, ऊपर गया। ये एक रेजिस्टेंस फेस किया, ये लंबा एक रेजिस्टेंस था, मैंने ऊपर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है और दोबारा से सपोर्ट ले रहा है इस एरिया में, राइट। तो it means stock एक बेसिकली एक पैटर्न बना रहा है और एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, टाइट रेंज में, और एक, एक ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ बढ़ रहा है धीरे धीरे करके। तो, तो मेरे हिसाब से इसको डेफिनेटली आप रडार में रखो, बाय करके चल सकती हो। और दो सबसे बड़ा रीजन है बाय करने का आपको बता देना चाहता हूँ। देखिए जो ये आपको दिख रहा होगा, ये जो, ये जो एरिया है, ये एरिया ऑलमोस्ट आता है नवंबर और दिसंबर महीने का, ये दो महीने का एरिया है। इसमें स्टॉक एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है और ये जो टाइट रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है, इसकी अगर आप डिलीवरी, आ, परसेंटेज देखोगे, मतलब कितनी क्वांटिटी ट्रेड हुई है और कितनी क्वांटिटी लोगों ने कैरी करके गए, तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट है। मैं भी उसका भी आपको प्रूफ दिखा दूंगा, जहाँ से मैं चेक करता हूँ डिलीवरी परसेंटेज कितना रहता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में डिलीवरी परसेंटेज बहुत मैटर करता है। तो इसमें डेफिनेटली आप रडार में रखो। इसमें लास्ट दो महीने में ऑलमोस्ट वन मिलियन का वॉल्यूम है और सबकी सब जो क्वांटिटी है ऑलमोस्ट सब डिलीवरी परसेंटेज हंड्रेड परसेंट है। अभी दिखा दूंगा आपको, तो आप बने रह सकते हो। बाकी एक बार इसके प्रॉफिट देख लो, आपको अच्छे लगते नहीं लगते। मेरे हिसाब से इसको प्रॉफिट के हिसाब से स्टॉक अभी दो क्वार्टर से स्टॉक अच्छा लग रहा है प्रॉफिट के हिसाब से, आप देख सकते हो।
उसके रीजन आपको बता देना, बता देना चाहता हूँ। जून में अगर आप देखोगे स्टॉक ने 28 लाख का प्रॉफिट शो किया है, सितंबर में 50 लाख का प्रॉफिट शो किया है। एक बड़ी बात है दोस्तों, कंपनी पहले लॉस मेकिंग कंपनी थी, आप देख सकते हो लगातार कंपनी को दिसंबर 2019 में लॉस था, मार्च 2020 में लॉस था चार करोड़ के आसपास, लेकिन लास्ट दो क्वार्टर में कंपनी ने प्रॉफिट शो किया है। तो डेफिनेटली ये इम्पैक्ट स्टॉक के प्राइस पर पड़ सकता है। इसी वजह से मुझे लगता है वो जो एक टाइट रेंज में जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ये एक पर्टिकुलर ये रीजन हो सकता है कि जो प्रमोटर्स हो सकते हैं या जो इसमें बोल सकते हो जो स्टॉक को चलाते हैं, उनको ये पहले से खबर पता है कि स्टॉक में एक बड़ी मूव आ सकती है और उनको ये भी पता है कि दिसंबर के जब भी इसके रिजल्ट आउट होंगे ये स्टॉक प्रॉफिट शो कर सकता है, इसलिए वो इसलिए स्टॉक एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है। और नवंबर दिसंबर की जो क्वांटिटी डिलीवरी है वो काफ़ी हद तक उसको जस्टिफाई कर दी है। अभी आपको दिखा दूंगा, आप देख लेना उसको एक बार। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखोगे दोस्तों, शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने खोल रखा है। होल्डिंग अगर आप देखोगे प्रमोटर की होल्डिंग 42% के आसपास है और जनरल पब्लिक 57% है। तो इसके हिसाब से स्टॉक शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन एक दो महीने के लिए आप इसमें प्ले कर सकते हो, आपको एक अच्छा रिटर्न ये दे सकता है, राइट। अब आपको मैं दिखा देता हूँ जो मेन पॉइंट की मैं बात कर रहा था डिलीवरी परसेंटेज की, कि क्या रहा इसका, देख सकते हो BAL PHARMA का खुला हुआ है 56.85 के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है स्टॉक, ठीक है। तो मैंने भी इसी, इसी प्राइस के आसपास ट्रेड लिया है, लेकिन मैं बोलना चाहूँगा आप अगर रिस्क, रिस्क टेकिंग ट्रेडर हो तो अभी ले सकते हो बाय, लेकिन मैं अभी आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। आपको मैं एक रेंज का ब्रेकआउट दूंगा, जब तक वो रेंज का ब्रेकआउट नहीं हो जाता आप बाय मत करना। पहले आप एक बार डिलीवरी परसेंटेज चेक कर लो। मैंने खोला हुआ डिलीवरी परसेंटेज, आप देख सकते हो, आपको देखने को मिल रहा होगा डिलीवरी, देख सकते हो ये चार जनवरी, ये चार जनवरी से लेके हंड्रेड परसेंट की डिलीवरी है। अगर मैं इसको नीचे ड्रॉप डाउन करता हूँ, आराम आराम से देख सकते हो हंड्रेड परसेंट दिख रहा होगा आपको, दिख रहा होगा डिलीवरी, आपको डिलीवरी दिख रही है ना, आप इसको देखो डिलीवरी को नीचे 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 देख सकते हो hundred percent hundred percent hundred percent, ठीक है। और ये पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट है नवंबर से, देख सकते हो जब तक मेरे पास डेटा है तो देख सकते हो बारह नवंबर लास्ट डेटा है मेरे पास, और बारह नवंबर से अभी तक जो डिलीवरी परसेंटेज है हंड्रेड परसेंट है। तो लगातार बारह नवंबर से लेके आपका चार जनवरी तक जो डेटा बता रहा है, ठीक है, डिलीवरी परसेंटेज का, कि इसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है वो हंड्रेड परसेंट है। तो डेफिनेटली एक ही रीज़न मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसको स्टॉक को बाय करने का। तो अब बात करते हैं कि भाई इस स्टॉक को किस प्राइस में बाय करना है, वो सबसे बड़ा पॉइंट पॉइंट होता है। तो देखो अगर आपको स्टॉक को बाय करना है, वैसे मैं बाय की सलाह नहीं देता हूँ, आपकी मर्जी अगर आपको बाय करना, लेकिन मैं अपना व्यू बता देता हूँ। अगर मैं सेफ ट्रेडर होता तो मैं कब बाय करता, ये आपको जो रेंज दिख रही है इस रेंज के आसपास मैं बाय करता। तो ये जब ये रेंज ब्रेक आउट जाती तो मैं स्टॉक को बाय करता। तो ये जो रेंज निकल के आती है सिक्सटी वन रुपीज़ निकल के आती है। सिक्सटी वन रुपीज़ जब स्टॉक ये ब्रेक करेगा मैं स्टॉक को बाय कर लूँगा। मैं मतलब मैंने तो बाय कर लिया है, ठीक है, अब आपकी मर्जी आपको बाय करना तो करो, नहीं करना मत करो। और मेरे इसमें टारगेट काफ़ी बड़े हैं, और अगर आप सेफ ट्रेडर हो तो सिक्सटी वन पे आपके आसपास आप बाय करके चल सकते हो। स्टॉप लॉस लगा लेना पचास रुपये के आसपास, पचास रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस है, दस रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस है। टारगेट आप लगाने ना सेवेंटी और एट्टी रुपीज़ के आपके टारगेट रहेंगे इसमें, ठीक है। जो ये आपके रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, यहाँ तक मुझे दिख रहा है कि स्टॉक जा सकता है आसानी से। इसको आने में दो महीने भी लग सकता है, तीन महीने भी लग सकता है। जो आपको मैं दे रहा हूँ ये प्रॉपर एक तरह का स्विंग ट्रेड है, इसको आने में टाइम लग सकता है, ठीक है। तो आप चाहो तो सिर्फ इसको जनवरी महीने के लिए होल्ड कर सकते हो। स्टॉक का नाम BAL Pharma Ltd है, N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। तो स्टॉक को हमें पैसा लगाना चाहिए, इसके दो रेंज में बता देता हूँ। स्टॉक काफ़ी टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है और डिलीवरी परसेंटेज इंक्रीज़ हुआ लास्ट टू मंथ में, ऑलमोस्ट जो डिलीवरी परसेंटेज वो हंड्रेड परसेंट था और कंपनी ने लास्ट टू क्वार्टर में प्रॉफिट शो करे हैं। जी हाँ, लास्ट टू क्वार्टर में कंपनी ने प्रॉफिट शो करे हैं। मैं अपडेट कर दूंगा आपको मेरे इंस्टाग्राम और ट्विटर टेलीग्राम में, तो वहाँ भी मुझे आप फॉलो कर सकते हो। चलो बाय।